हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर बीस करेंगे, जो कि class six की है और विषय है हिंदी। ये worksheet fourteen September two thousand twenty one की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। आज हम लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखी कहानी नादान दोस्त में पढ़ेंगे। इस कथा को दो बच्चे मनोविज्ञान को बड़े सुंदर ढंग से चित्रित किया गया है। दोनों चिड़िया के दोस्त हैं, किंतु नादानी से गलती से गलती कर बैठते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। तो इस इस वर्कशीट में हम नादान दोस्त की कहानी को पढ़ने वाले हैं। देखो क्या कहा गया है, केशव के घर कार्निस के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए। जो घर के ऊपर कार्निस है ना, छज्जा सा होता है, उस पर एक चिड़िया ने अंडे दिए। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहां आते जाते देखा करते थे। सवेरे दोनों आंखें मलते हुए कॉर्निस के पास सामने पहुंच जाते और चिड़ा चिड़ी दोनों को वहां बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को न जाने मालूम कितना मज़ा आता था। दूध और जलेबी सुध भी न रहती थी। देखो वो क्या करें कि जब उन चिड़ा चिड़ी को इस घोंसले में देखते थे ना दोनों बच्चे, तो उनको वहाँ पे क्या आता था, बहुत मज़ा मज़ा आता था। केशव और श्यामा दोनों भाई बहन हैं। दोनों के दिल की में तरह तरह के सवाल उठते थे कि अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से किस तरह के बच्चे निकल आएंगे। ये सब उनके मन में सवाल आते थे कि क्योंकि उन्हें पता है कि घोंसला है और घोंसले में जो चिड़िया है उसने अंडे दिए हैं, लेकिन इसके अलावा वो बहुत सारे सवाल उनके मन में आते थे। बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा होगा, लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई भी नहीं था। न अम्मा को घर के काम धंधों से फुर्सत थी, न ही बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दिया करते थे। तो आज हमने देखा कि दोनों बच्चे श्यामा और जो केशव किस तरह से जब चिड़िया का घोंसला उनके घर में कार्निस पर था तो वो क्या करते थे, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछते थे। तो अब हम करते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर। तो आइए देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या कहा गया है, केशव की बहन का क्या नाम था। तो केशव की बहन का नाम श्यामा था, ये हम अभी पढ़ चुके हैं। कार्निश शब्द का अर्थ क्या है? कार्निश शब्द का अर्थ दीवार के ऊपर के भाग में सुंदरता के लिए बाहर की ओर निकाला गया थोड़ा सा अंश, मतलब कि छज्जा जिसे हम कहते हैं ना, तो बाहर जैसे कि ये घर है, घर के बाहर की तरफ थोड़ा सा छज्जा निकाल देते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, कार्निश कहा जाता है। सुबह उठते ही केशव और श्यामा दोनों क्या करते थे? सुबह उठते ही केशव और श्यामा दोनों आंखें मलते हुए कॉर्निश के सामने पहुंच जाते थे और चिड़ा और चिड़िया दोनों को वहां बैठा पाते थे। वो क्या करते थे, उन चिड़ा और चिड़ी को वहां पर देखते थे। क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव हम अभी करते हैं। पहले हम ये क्वेश्चन करते हैं लिंग बदलिए, जैसे कि बहन का भाई, बच्चा का बच्ची, पिता माता, लिंग बदलना है ना, चिड़ा चिड़िया, श्याम श्यामा, दादा दादी। तो ये हो जाएंगे लिंग बदले क्वेश्चंस। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, केशव और श्याम के मन में क्या क्या सवाल उठते थे, क्या क्या सवाल करते थे कि वे कितने अंडे होंगे, क्या करते होंगे, कैसे पंख निकलेंगे। तो आइए करते हैं इसका आंसर।
तो देखिए क्या उत्तर होगा। केशव और श्यामा के मन में तरह तरह के सवाल उठते थे, जैसे कि अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह से निकलेंगे, बच्चों के पैर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसे होगा। तो ये सारे सवाल केशव और श्यामा के मन में आते थे। प्रश्न नंबर फाइव देखते हैं। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल करके अपने दिल को तसल्ली क्यों दे दिया करते थे? दोनों बच्चे आपस में ही सवाल करके अपने दिल को तसल्ली इसलिए देते थे क्योंकि सवालों के जवाब देने के लिए कोई भी नहीं था। ना अम्मा को घर के काम धंधे से फुर्सत थी और ना ही बाबूजी को पढ़ने लिखने से फुर्सत थी। मतलब उसकी अम्मा कहाँ बिजी रहती थी? घर के काम धंधों में, और बाबूजी कहाँ बिजी रहते थे? पढ़ने लिखने में। तो ये थी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.